Pakistan के अंदर अभी गृह युद्ध जैसा सिचुएशन बना हुआ है। पाकिस्तानी पुलिस और इमरान खान के समर्थक एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। अभी मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ, ये वीडियो इमरान खान के घर के बाहर का है। इसमें आप साफ साफ देख सकते हो इमरान खान के घर के अंदर पुलिस द्वारा गोले बारूदे फेंके जा रहे हैं। फिर क्या, यहाँ न्यूटन का थर्ड लॉ काम में लाया जाता है। इमरान खान के समर्थक द्वारा घर के अंदर से पेट्रोल बम पुलिस के ऊपर फेंके जा रहे हैं। इनफैक्ट इंडिया के अंदर hashtag Imran Khan arrest Twitter पे नंबर वन पे ट्रेंड कर रहा है।
ये लोग आए इमरान खान को गिरफ्तार कर दीजिए। इमरान खान का गिरफ्तार किसी का बाप भी इमरान खान को नहीं गिरफ्तार सकते। हम इमरान खान के खड़े हैं, खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। ये पंजाब पुलिस इमरान खान एक बाल भी बांका नहीं कर सकते।
इमरान खान के समर्थक इमरान खान के बचाव के लिए कुछ भी करने के लिए रेडी हैं। यहाँ एक मिशन चल रहा है, that is arrest Imran Khan. Imran Khan को अरेस्ट करने के लिए लाहौर पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस एक साथ इमरान खान के घर जाते हैं, बट वो अरेस्ट नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि इमरान खान के समर्थक पुलिस वाले के ऊपर गोले बारूद, पेट्रोल बम और पत्थरबाजी करने लगते हैं। गाइस, वो कहते हैं ना, रोपा पेड़ बबूल का आम कहाँ से हुए, वही अभी Pakistan के अंदर हो रहा है। पाकिस्तानी गवर्नमेंट जम्मू और कश्मीर में पैसे देकर इंडियन आर्मी के ऊपर पत्थरबाजी करवाता था, अभी वही हाल उसके घर में हो रहा है। वेल हेलो गाइस, मैं हूं सत्यम सिंह और इमरान खान को करेंटली दो केस की वजह से गिरफ्तार होने का नौबत आ गया है। टेल मी एक्सप्लेन, हाल ही में Pakistan के present prime minister Shehbaz Sharif Imran Khan के ऊपर तोशखाने मामले पर एक केस दर्ज करवाया है। तोशखाना क्या होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल जिस मामले पर इनकी गिरफ्तारी होनी है वो है महिला जज को पब्लिकली भला बुरा कहने के ऊपर। इन्होंने महिला जज को पब्लिकली एक मीटिंग में पूरे समाज के सामने भला बुरा कहते हैं, वो भी मैं आपको सुना देता हूँ।
ज़ेबा, आप भी तैयार हो जाएं, आपके ऊपर भी हम एक्शन लेंगे।
ये पूरे फिल्मी स्टाइल में बोलते हैं, मेरा सरकार आने दो तुमको देख लेंगे। बट ऐसा क्या सिचुएशन था कि पूरे पब्लिक के सामने एक महिला जज को धमकी दे देते हैं, वो भी जान लेते हैं। असल में क्या था कि इस महिला जज ने इनके पार्टी के एक नेता को, जिसका नाम था शहबाज गिल, उसको देशद्रोह के आरोप में गिरफ्तार करने का आदेश दे दिए थे, जिसके कारण इमरान खान पूरे पब्लिक के सामने इनको धमकी दे देते हैं, मेरा सरकार आने दो तुमको बता देंगे। पूरे फिल्मी स्टाइल में बोलते हैं, लेकिन इनको ये पता ही नहीं कि वो न्यायपालिका है, न्याय करती है। बस इनके ऊपर भी न्याय कर दिए और इनको भी गिरफ्तार करने का आदेश दे देते हैं। फिर क्या, लाहौर पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस एक साथ पूरे हवाई जहाज, मतलब ये गाने बाजे के साथ इनके घर पहुंचते हैं। और इमरान खान भी थोड़ा सा चतुर निकलते हैं। वो क्या करते हैं कि उनको पहले ही पता चल जाता है कि उनको गिरफ्तार करने के लिए पुलिस आ रहे हैं। फिर क्या, वो एक रैली निकालते हैं और रैली का नाम देते हैं कि इलेक्शन के लिए रैली निकाल रहा हूँ, और इसी भीड़ में वो फरार हो जाते हैं। और ट्विटर पे वो मैसेज करते हैं, वीडियो मैसेज करते हैं कि
अपनी सारी ज़िंदगी जंग लड़ी और लड़ता रहूँगा, लेकिन अगर मुझे कुछ होता है या जेल में जाता हूँ या मार देते हैं, तो आपने ये साबित करना है।
कि मुझे मारने के लिए घर तक ये लोग पहुंच गए, मुझे गिरफ्तार करके ले जाएंगे और मुझे मार डालेंगे। और उनके समर्थक भी उनके साथ आ गए और पूरे पत्थरबाजी, गोले, बंदूक, पेट्रोल बम से हमला कर देते हैं पुलिस के ऊपर। और इसी में जो डी एस पी जाते हैं उनको गिरफ्तार करने, उनके पैर में ही गोली लग जाता है और वो और वो सारे पुलिस वापस आ जाते हैं। कुछ फोटो और वीडियो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। इसमें इमरान खान बता रहे हैं कि मेरे घर में इतने सारे गोले बारूद से हमले किए गए हैं। ये तस्वीर देख सकते हैं जो ट्विटर पे खुद इमरान खान शेयर किए हैं। वैसे तो इनके ऊपर बहुत सारा केस है, लेकिन तोशखाना मामला जो है वो भी इनकी गिरफ्तारी का एक वजह है। जब कोई राष्ट्र अध्यक्ष जब भी किसी देश में घूमने जाते हैं या किसी वजह से जाते हैं तो उनको उस देश द्वारा कुछ तोहफा दिया जाता है और वो तोहफा तोशखाना में रखे जाते हैं। ये तोशखाना हर एक देश के पास में होता है, इंडिया के पास में भी है। तो आप बोलोगे एक गिफ्ट ही मिला है ना, इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो फ्रेंड्स यहीं पे आके इनकी गिरफ्तारी का सिचुएशन बनता है। Let me explain. जब कोई राष्ट्र अध्यक्ष दूसरे देश जाता है तो वहां पे जो गिफ्ट मिलता है, जो तोहफा मिलता है, वो उनको नहीं मिलता है, उनके पद को मिलता है, उनके देश को मिलता है, जो वो वहां पे जाकर प्रेजेंट कर रहे हैं। मतलब आप समझ रहे हो ना, यहाँ पे आप टेक्निकली सोचो, वो अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, अपने देश को प्रेजेंट कर रहे हैं। तो जो भी वहां पे गिफ्ट मिलेगा वो उनको नहीं मिलेगा, बल्कि उनके देश को मिलेगा, उनके पद को मिलेगा। लेकिन इमरान खान थोड़ा कम पढ़े लिखे हैं। जब इमरान खान सत्ते में थे तो उनको दूसरे देश द्वारा जो गिफ्ट मिला था वो खुद का समझकर सारे गिफ्ट को पाँच पॉइंट पाँच करोड़ में बेच दिए। आप समझ रहे हो ना, बेच दिए। और बाकी कुछ जो गिफ्ट बचा था उनको वो पर्सनली खुद के यूज में रख लिए। और जब शहबाज शरीफ का सरकार आता है तो इमरान खान से पूछा जाता है कि आपको जो गिफ्ट मिला वो आप क्या किए। तब गाइस इमरान खान को समझ में आता है कि गिफ्ट तोशखाना में रखे जाते हैं। लेकिन यहाँ पे इमरान खान एक चालाकी करते हैं, शहबाज शरीफ के सरकार को एक फर्जी बिल पकड़ाकर बोलते हैं कि मैं सारा गिफ्ट बेचकर सारा पैसा राजकोष में जमा करवा दिया। तो जब इन्वेस्टिगेशन होता है तो ये पता चलता है कि फर्जी बिल पे जो शॉप का नाम दिया होता है वो शॉप वाला तो इमरान खान से कोई गिफ्ट खरीदा ही नहीं था। और फिर शहबाज शरीफ की पार्टी भी इमरान खान के ऊपर केस दर्ज करवा देते हैं और इस मामले पर फिलहाल इनको बेल मिला हुआ है। बट जज के ऊपर जो इमरान खान टिप्पणी किए हैं उनके लिए तो इनको जेल जाना पड़ेगा। लेकिन गाइस सबसे बड़ी बात यह है कि Pakistan के जनता को अभी तक ये नहीं पता है कि उनका देश बैंक करप्ट हो चुका है और Pakistan के सरकार ये ओपनली बोल भी नहीं रहा है। और Pakistan के बैंक करप्ट होने का एक मेजर पॉइंट इंडिया का दो हज़ार सोलह में डीमोनेटाइजेशन भी है। ये कैसे है, पूरा माजरा क्या है, अगर आप चाहते हो तो इसके ऊपर मैं पूरा प्रॉपर वीडियो बनाकर आपके लिए ला सकता हूँ, लेकिन आपका comment आना चाहिए। एक भी comment आता है तो मैं इसके ऊपर पूरा वीडियो बनाऊंगा, कैसे सालाना पाँच सौ करोड़ का Pakistan को फायदा होता था इंडिया के फेक करेंसी को छापकर, वो भी उनके गवर्नमेंट द्वारा छापा जाता था इंडिया के फेक करेंसी। फिलहाल आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि ये मेरा पहला वीडियो है तो मुझे मोटिवेट होने की ज़रूरत है, तो आप मुझे मोटिवेट कर सकते हो लाइक और सब्सक्राइब करके। और आपको इंडिया के डीमोनेटाइजेशन के कारण Pakistan कैसे बर्बाद हुआ ये जानना चाहते हो तो comment करो।